नवश्कार मैं हूँ सुक्रती रोई चैटिर जी और बोल्ड स्काई में आप सभी का स्वागत है पीरिट्स एक नाचिरिल एक्टिविटी है जो हर महीने आती है और उसे टाला भी नहीं जा सकता पीरिट्स के दौरान मूद स्विंग सोना, इरिटेशन, क्रैम्स पढ़ना यानि कराहना आम बात है कई बार ये ऐसे वक्त पर आ जाते हैं जब आपको या तो कहीं बाहर जाना होता है या फिर आपके घर या रिष्टदारों में कोई फंक्शन पूजा या फिर किसी धार्मिक अनुष्ठान का मौका होता है तब दिमाग में तो यही ख्याल आता है कि काश ये पीरिट्स आगे बढ़ाय जा सकते हाला कि इसके लिए कई तरह की दवाईयां भी आती है लेकिन उनका जादा सेवन और भी परिशानी खड़ी कर सकता है लेकिन जब आपके दिमाग में कुछ और चल रहा है तो ऐसा लगता है कि ये पीरिट्स पोस्पोन हो जाए बहराल हम आपको कुछ ऐसी चीजे बताने जा रहे हैं जिससे आप पीरिट्स को डिले कर सकती है एपल विनेगर का सेवन करना पीरिट्स को डिले करने में मददकार है कुछ शोद के मताबिक इसमें बहुत जादा एसिट पाय जाते हैं जो आपके पीरिट्स को 10-12 दिनों तक डिले कर सकते हैं हाला कि ये मेडिकल साइंस ने प्रमारत नहीं किया है डेट आने से लगबग 10-12 दिन पहले अगर आप 2-3 बार इसका गर्म पानी के साथ सेवन करते हैं तो पीरिट्स डिले हो सकते हैं वहीं अगर ये पीरिट्स को डिले नहीं कर पाता तो इसके बहाव और क्रैम्स को कम जरूर कर देता है लाइम जूस का काम भी एपल विनिगर की तरह ही है लाइम जूस विटामिन सी से भरपूर है नीम्बू के रस विटामिन्स और सित्रिक एसिड का भरपूर सोर्स है पीरिट्स आने से पहले अगर इसे ले लिया जाए तो इससे पीरिट्स आगे बढ़ सकते हैं नीम्बू का रस यानि लाइम जूस बलड फ्लो को भी हलका कर देता है और पीरिट्स से संबंदित परिशानियों को भी कम करता है यही नहीं नीम्बू पीरिट्स को टालने जादा बलड फ्लो को कंट्रूल करने या रोकने का काम करते हैं इसके लिए नीम्बू को चबाएं या खाएं आप पानी में नीम्बू निचोड कर भी पी सकती हैं अगर आप पीरिट्स में थोड़ा डिले चाती हैं तो चावल का पानी पी सकती हैं इसे नॉर्मल तरीके से या फिर नीम्बू का रस मिला कर पीएं दिन में कम से कम तीन बार रोजा ना पीएं जोसे आपको जल्द लाब मिलेगा चावल के पानी के लिए चावल को साफ पानी से ही धोएं और इसको पी लें उमीद करती हूँ कि आपको ये वडियो पसंद आया होगा वडियो को लाइक और शेर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें